हम आपको बताते हैं रेवाड़ी के अंदर दो व्यक्तियों के ऊपर की फायरिंग। बड़ी खबर आपको बताता हूँ, रेवाड़ी जिले में बदमाशों ने एक ढाबा संचालक और उसके साथी को गोली मार दी। दोनों के पैर में गोली लगी है, दोनों को प्राइवेट अस्पताल में भर्ती कराया गया है और इसके बाद rohdai थाना पुलिस ने सीआईए rewari के साथ मिलकर वारदात को अंजाम देने वाले दो बदमाशों को गिरफ्तार कर लिया। पूरी खबर सुनिए। रेवाड़ी जिले के गांव rohdai निवासी है, जिन्होंने मिलकर रेवाड़ी रोहतक हाईवे पर rohdai मोड़ के पास ढाबा खोला हुआ है। मंगलवार की रात करीब 12 बजे ढाबा पर दो लोग आए और इसके बाद उन्होंने दाल मांगी। ढाबे वाले ने कहा कि दाल नहीं है। इसके बाद उनका विवाद हो गया और खाना, और आपको बता देता हूँ उसके बाद उन्होंने पैसे भी देने से इनकार कर दिया। इसके बाद वो वहाँ से चले गए और कुछ देर बाद आए और ढाबा संचालक ने दोनों लोगों पर फायरिंग शुरू कर दी। इसके बाद पैर में से गोली आर पार हो गई, आपको बता देता हूँ, और एक के पैर में गोली धंस गई। गोली मारने के बाद आरोपी मौके से भाग गए। सूचना के बाद पुलिस ढाबा पर पहुंची। घायलों के परिजनों ने दोनों का उपचार के लिए शहर के एक निजी अस्पताल में भर्ती कराया। हालांकि जब तक खबर पता चला हमें, उसमें बताया जा रहा था कि एक व्यक्ति की तो गोली निकाल ली है डॉक्टरों ने और वो अब ठीक है। हालांकि देखिए ऐसी वारदातें जो रेवाड़ी के अंदर लगातार बढ़ती जा रही है और देखते हैं पुलिस क्या करती है। और एक और खबर रेवाड़ी की आई थी जिसके अंदर एक व्यक्ति की मौत हो गई है। आपको बता दूं रेवाड़ी की जितनी भी बड़ी खबरें जानने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। रोजाना आपको रेवाड़ी की बड़ी खबरें हमारे चैनल पर मिलेंगी। इसी के साथ धन्यवाद, कल फिर मिलते हैं।